आज की बढ़ती महँगाई में और हमारे हो रहे फालतू खर्चों पर लगेगी रोक। बताने वाली हूँ ऐसे स्पेशल हैक जिन्हें देखने के बाद आपके बहुत सारे पैसों की बचत होने वाली है। फ्री के आइडिया है, इसके लिए आपको एक रुपया भी खर्च नहीं करना है। आपके घर में ही रखी चीज़ें हैं और इन्हीं का हमें सही तरीके से यूज़ करना है। वीडियो आपको बहुत ज़्यादा पसंद आएगा। वीडियो आपको अच्छा लगता है तो वीडियो को लाइक, कमेंट और शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। ऐसी यूजफुल वीडियो मैं आपके लिए लेकर आती रहती हूँ। देख लेते हैं आज का पहला यूजफुल टिप जो आपके बहुत ज़्यादा पैसे बचाने वाला है। हॉस्पिटल जाना किसी को भी पसंद नहीं है, पर हॉस्पिटल जाने का वजह मेन होती है हमारी बॉडी में आयरन की कमी। अगर आयरन की कमी होगी तो खून की कमी होगी और ये होना एक आम बात है। घर में बढ़ते बच्चे हैं तो उनको आयरन की कमी होती है, आप खुद हो या घर के दूसरे मेंबर हो। तो इस आयरन की कमी को हम दूर कैसे करें? तो यहाँ पर लिया है मैंने एक गिलास दूध।
लोहे का तवा, आपके पास जो भी लोहे का बर्तन है, कढ़ाई वगैरह, तपेली वगैरह, उसमें आपने इस दूध को अच्छे से एक मिनट तक बॉईल करना है।
आप देखेंगे यहाँ मैंने एक गिलास दूध लिया था, थोड़ा सा दूध कम हो चुका है क्योंकि दूध को मैंने अच्छे से पकाया है। अब आप इस दूध को पीजिए। आठ से पंद्रह दिन के अंदर आप इस दूध को पीते हैं तो आपकी बॉडी के अंदर आयरन की जो कमी है वो दूर हो जाएगी। अगले यहाँ कुकर में सीटी नहीं आई है, पर यहाँ पर मुझे जलने की खुशबू आ चुकी है कि हाँ जो इसके अंदर का खाना है वो जल रहा है। तो मैंने तुरंत ही हाथों हाथ क्या किया कि इसके ऊपर पानी डाल दिया ताकि इसके अंदर जितनी भी गैस वगैरह बन रही है वो अच्छे से ख़त्म हो जाए। इसके बाद में क्या करना है, एक परात ले लीजिए, उसमें पानी डाल दीजिए और डायरेक्ट इस कुकर को उसके अंदर आप रहने दीजिए। जब ये अच्छे से ठंडा हो जाएगा उसके बाद में आपने कुकर को खोलना है और अच्छे से इसके अंदर जो भी वगैरह है, सब्जी है, अगर चावल है तो मत चलाइए, अगर सब्जी है तो इस तरीके से चला लीजिए। आप देखेंगे जो पानी है ना बेस में रखा हुआ ये भी गर्म हो जाएगा। इससे कुकिंग प्रोसेस ना के बराबर हो जाती है और खाना जलना बंद हो जाता है। अगले इस फुल हैक में आप देख सकते हैं मैंने जो दही निकाल के आपको दिखाया, बिल्कुल मार्केट जैसा गाढ़ा दही मैं आज आपको जमा के बताने वाली हूँ, वो भी इस कड़कड़ाती ठंड में। तो इस दही को हम जमाए कैसे, क्योंकि गर्मियों के सीजन में कोई दिक्कत नहीं होती है। आपने चार घंटे पहले भी दही जमाया है तो आपको अच्छे से बढ़िया जमी हुई दही मिल जाती है। पर ठंड के सीजन में ऐसा नहीं होता है क्योंकि दही जमने का नाम ही नहीं लेती है। तो आपने क्या करना है, इस तरह का गर्म जुराब, लोटा, गिलास जो भी बर्तन में आप जमा रहे हैं उस पर अच्छे से पहना दीजिए। इससे ये जो बर्तन है बढ़िया से गर्म रहेगा। यहाँ पर आपने लेना है थोड़ा सा खट्टा दही और दही को ना अच्छे से चलाना है। यही काम होता है जो कि हम नहीं करते हैं, जिसकी वजह से ठंड में दही बिल्कुल नहीं जमने का नाम लेती है। तो अच्छे से बढ़िया से हमने दही को घुमाना है। उसके बाद में इसमें दूध डाल देना है। आप जो दूध ले रहे हैं वो हल्का कुनकुना दूध होना चाहिए, एकदम ठंडा दूध मत लीजिएगा और ना ही एकदम गर्म दूध लेना है, हल्का कुनकुना दूध लेना है। दही में अच्छे से आपने इसे मिलाना है। इसके बाद में आपके पास आटे का डिब्बा है तो उसका ज़रूर यूज़ कीजिएगा।
मैं आपको यहाँ चावल के डिब्बे में यूज़ करके दिखा रही हूँ। तो इस तरीके से ना अच्छे से इसको दबा देना है और इससे क्या होगा कि इसके आसपास बहुत अच्छे से गर्मी बनेगी, जिसकी वजह से ये जो दही है रात भर में ही अच्छे से सेट हो जाएगा। नेक्स्ट डे आपको बिल्कुल जमी हुई दही मार्केट जैसी घर पे ही मिल जाएगी। तो ठंड के सीज़न में भी ना दही बढ़िया से आप जमा सकते हैं, बस आपने स्टिक का यूज़ करना है। आपको जुराब की जगह आप एल्यूमिनियम फॉइल पेपर का भी यूज़ कर सकते हैं, उससे भी दही बहुत जल्दी जम जाती है। आप यहाँ देख रहे होंगे मेरे हाथ पैरों में से कितनी सारी गंदगी बाहर आई है। आप देख के भी अचंभित होंगे क्या इतनी सारी गंदगी हमारे हाथ पैरों में से निकलती है। सच्ची में निकलती है और ये कैसे निकलती है, ये ट्रिक ज़रूर आपको देखना चाहिए। आपके हाथ पैर बिल्कुल ऐसे चमक जाएँगे जैसे कि आप पार्लर में से अभी अभी मेडिक्योर पेडिक्योर करवा के आए हैं। ट्रिक बहुत ही कमाल का है, मैंने इसे खुद करके देखा है, मुझे इसका रिजल्ट सबसे बेस्ट लगा है क्योंकि जब मैं मार्केट से करवा के आती हूँ ना, उसके तीन से चार दिन बाद में मेरे हाथ पैर वापस वैसे ही हो जाते हैं जैसे ये पहले होते हैं, क्योंकि हम मिडिल क्लास जो महिलाएँ होती है, घर का ज़्यादातर काम खुद करती हैं तो हमारे हाथ पैर ठंड के सीज़न में बहुत ज़्यादा ड्राई हो जाते हैं। काफ़ी सारी धूल मिट्टी हमारे हाथों पैरों में लगती रहती है तो इसे हम घर पे ही कैसे क्लीन करें बिना पैसे खर्च करे हुए। बहुत आसान सी ट्रिक मैं आपको बताऊँगी। तो यहाँ पर लिया है मैंने गर्म पानी। पानी हमने गर्म ही लेना है, ठीक है। और यहाँ पर लेना है हमने शैम्पू, जो भी शैम्पू आप यूज़ करते हैं। तो मात्र दो रुपए का शैम्पू मैंने यहाँ पे यूज़ किया है। एक रुपए वाले जो क्लिनिक प्लस है ना, वो यूज़ की है। आपके पास जो भी शैम्पू है, दो चम्मच इतना ले लेना है। इसके बाद में एक चीज़ हम इसमें ऐड करेंगे, जिसके बाद बहुत अच्छा और सटीक सॉल्यूशन बन के रेडी हो जाएगा। वो है हमारे घर में यूज़ होने वाला मीठा सोडा। हर घर में ये होता है, इसी को हमने यूज़ करना है। ध्यान यहाँ पे देना है, मैंने दो शीशे यहाँ पर शैम्पू की यूज़ किए हैं, लगभग दो चम्मच इतने, उतना ही आपने मीठा सोडा यूज़ करना है, यानी दो चम्मच आपने शैम्पू लेना है और दो चम्मच यहाँ पे मीठा सोडा लेना है। दोनों को बहुत अच्छे से बढ़िया से मिला लेना है। पानी यहाँ पे इतना गर्म होना चाहिए कि आपके हाथ पैर आप इसमें टच कर सके और कम से कम पंद्रह मिनट या दस मिनट का टाइम ज़रूर दीजिएगा। अच्छे से इसमें डीप रहने दीजिएगा। आपके हाथों में कितनी भी पुरानी धूल मिट्टी लगी हुई हो या हाथ गंदे हो या बहुत ज़्यादा ड्राई स्किन आ चुकी है, सब कुछ निकल जाएगा। किसी तरीके से आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। आपको स्किन से जुड़ी हुई कोई भी एलर्जी है तो इस ट्रिक को यूज़ मत कीजिएगा, पहले डॉक्टर से आप रिकमेंडेशन ले लीजिएगा, उसके बाद ही आप इस ट्रिक को यूज़ कीजिएगा। 90 परसेंट किसी तरीके का कोई प्रॉब्लम बिल्कुल नहीं होता है, क्योंकि दोनों ही चीज़ों का हम हमारी लाइफ में यूज़ करते हैं। बढ़िया से पंद्रह मिनट डिप करने के बाद हल्का हल्का सा आप जुराब से रब करेंगे। उबले आलू पे से छिलका निकलता है ना, बिल्कुल उसी तरीके से आपके हाथ पैरों की गंदगी चुटकियों में बाहर आ जाएगी। यूज़ आपने जुराब का ही करना है, कुछ एक्स्ट्रा चीज़ें यूज़ करने की आपको बिल्कुल ज़रूरत नहीं है। अगर फिर भी अगर जुराब से नहीं निकलता है तो आप कॉटन का कपड़ा यहाँ पे यूज़ कर सकते हैं। आपके पैसे भी नहीं खर्च होंगे और आपके हाथ पैर अच्छे से बढ़िया क्लीन हो जाएंगे, जैसे कि आप पार्लर से करवा के आते हो।
और उसके बाद में अपने हाथों को सूखने से पहले ही नारियल के तेल से अच्छे से मसाज करनी है। अगर आपके पास बादाम का तेल है तो बहुत बढ़िया बात है, उससे भी आपके हाथ पैर बहुत अच्छे से मॉइस्चराइजर हो जाएंगे। कुछ एक्स्ट्रा यूज़ नहीं करना है क्योंकि ये नेचुरल चीज़ें हैं, इसी का हमने यूज़ करना है। अगर आप घर में कोकोनट ऑयल बनाते हैं तब तो बहुत बढ़िया आपको रिजल्ट देखने को मिलेगा। इस ट्रिक को आप हफ्ते में तीन बार करके देखिएगा और जब आपके हाथ पर अच्छे से रंगत आ जाए तो हफ्ते में दो बार कीजिएगा। ठंड के सीजन में इन ट्रिकों को यूज़ कीजिए और अपने पैसों को बचाइए। बेवजह पार्लर में जाके इतना खर्चा क्यों करना जब हम घर बैठे पंद्रह मिनट में हाथ पैरों को बढ़िया से चमका सकते हैं। बढ़ती महंगाई में आप भी पैसों की बचत करना चाहती हैं तो इस ट्रिक को ज़रूर यूज़ करके देखिएगा। बहुत यूज़फुल हैक है इस ठंड के सीज़न के लिए। अगला यूज़फुल हैक भी हम देख लेते हैं, वो भी आपको बहुत ज़्यादा काम आने वाला है। क्या आपने अपने घर में कभी चिपकली देखी है? इंडोर या आउटडोर कभी भी अगर चिपकली देखी है तो इस ट्रिक को यूज़ कीजिएगा, वो चिपकली आपके घर का रास्ता भूल जाएगी। करना कुछ नहीं है, बस हमारे घर में जो खाने में यूज़ होता है प्याज ना, इस प्याज को कट करना है, इसके ऊपर की जो लेयर्स हैं चार पांच आप बढ़िया से निकाल लीजिए। इसमें इतनी तीखी स्मेल होती है जो कि चिपकली को बिल्कुल पसंद नहीं होती है। तो यहाँ पर मैंने इसके तीन से चार इस तरीके से टुकड़े या जो लेयर है वो निकाल ली है। इसके बाद में आप सेफ्टी पिन लीजिए और इसमें इस तरीके से इनको लगा दीजिए। अगर बहुत ज़्यादा इफेक्टिव रिजल्ट चाहते हो तो आप इसमें कोलगेट भी ऐड कर सकते हो, उससे चिपकली सिर्फ अट्रैक्ट होती है, भागती नहीं है। तो आप ना सिर्फ प्याज का ही यूज़ कीजिएगा। आप चाहते हैं अगर सेफ्टी पिन का यूज़ ना करना तो आप यहाँ सुई धागे से भी इस तरीके से इसको अटका सकते हैं, जैसे कि मैंने सेफ्टी पिन में अटकाया है। ये धागा वगैरह आप बांध दीजिए और जहाँ भी आपने छिपकली आते हुए देखी है वहाँ पर आप इसे लटका दीजिए, आपको छिपकली देखने को कभी नहीं मिलेगी। ज़्यादातर जो छिपकलियाँ होती है ना वो लाइट के पास आती है, क्योंकि वहाँ पर कुछ ना कुछ कीड़े भागते रहते हैं जिन्हें वो खाने के लिए आती है। तो लाइट के आसपास आप दो तीन इस तरीके से लटका दीजिए, आपके घर में छिपकलियाँ आना भूल जाएगी, क्योंकि इसकी स्मेल इतनी ज़्यादा स्ट्रांग होती है, इससे ना तो कीड़े आते हैं और ना ही छिपकली आती है, है ना।